अगर आप भी बीबो एंडरोइड स्मार्टफोन यूज करते हो और वो बीबो एंडरोइड स्मार्टफोन में आप कुछ इस प्रकार पासवर्ड लगा के अपना पासवर्ड को भूल चुके हो तो फ्रेंड आप बिल्कुल सही वीडियो पे आये हो क्योंकि आज की इस वीड लोख हो या पैटन लोख हो या पीन लोख हो किसी भी तरह का लोख हो आप उसको रिमूव कर सकते हो ब्रेक कर सकते हो तोड सकते हो बिना सर्वी सेंटर गय हुए और बिना डाटा लॉस किये हुए आप बिल्कुल सही सुन रहे हो मेरे भाई आज की इस वीडियो में मैं आप से छुपाते हैं लेकिन वो method बताने से पहले मैं आप लोग से request करना चाहता हूँ कि ये video सरिफ education purpose के लिए है इसका मतलब आप किसी गलत तरीके से नहीं निकालिएगा अगर ऐसा कुछ आप करते हैं तो आप इसका जिमेवार खुद होगे आप इस वात को हमेशा याद रखना तो फ्रेंड आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपके पास बीबो android smartphone है वो lock हो चुका है कुछ इस परकार तो आप तो समझते ही होंगे कि आपके सामनी कितना बड़ा problem आ चुका है लेकिन वो problem को मैं 5 से 6 मिनट में solve कर दूँगा यह मेरा आपसे promise रहा अगर आप इस video को इंड तक देखोगे लास्ट तक देखोगे तो आप बिल्गुल सीख जाओगे बीबो का lock कैसे तोड़ा जाता है बिना service center गए हुए और बिना data loss किये हुए friend आप लोग को एक बात पता होगा कि जब आपका phone कुछ इस पर का lock हो जाता है और unlock नहीं होता है तो आप इस case में direct service center जाते हो service center वाले आपसे पैसा भी लेते हैं आपका समय भी लेते हैं और जब आपका phone unlock करके देते हैं तो service center वाले phone के अंदर का total का total data delete कर देते हैं ये बाद तो आपको अच्छे से पता होगा लेकिन मेरे इस method से अनुसार अगर आप चलोगे मेरे method के अनुसार तो आपका phone भी unlock होगा और data भी safe रहेगा और पैसा भी नहीं लगेगा ये बिलकुल free video है friend तो इस video का lab उठाएं तो आए friend मैं इस interested video को start करता हूँ सबसे पहला बर्क आपको अपने screen के उपर ऐसे sweep up करना है यहाँ पे आप खुद ही एक समझदार बन्दे हो आप खुद ही देख सकते हो कि यहाँ पे आप कहीं भी click करके क्या बर्क कर सकते हो नहीं कोई बर्क नहीं कर सकते हो friend यहाँ पे सिवाए emergency call पे click किये हुए यहाँ पे click करोगे तो ही आप बर्क कर सकते हो वरना आप कहीं भी click कर लो कोई बर्क नहीं कर सकते हो कोई भी बर्क नहीं होगा तो आपको यहाँ पे emergency call पे click करना है जब आप Emergency Call पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये New Dialed जो खुलता हुआ दिख रहा है इसे New Kiped भी आप लोग बोल सकते हो इस पे आपको सबसे पहले एक Secret Hidden Code का इस्तमाल करना होगा जो Code आपके फोन के अंदर का जो Data है वो Data Total का Total सेफ कर देगा वो इसी Code के माध्यम से आपका Data सेफ होगा फ्रेंड तो इस Code को सबसे पहले आप मैं जूंग करके दिखा देता हूँ इसको कहीं लिख लो या Skin Shot ले लो ये इतना Important Code है फ्रेंड ये September मन्त का Code है आपको हमेशा मैं बता दूँ कि ये Code सिर्फ September मन्त तक ही काम करेगा ये बात आप अपने हमेशा माइंड में मेक अप करके रखना इस Code को 5 टाइम कॉल करना है ताकि ये Code रणिंग करे और आपका Data सेफ कर दे फाइब टाइम कॉल कैसे करोगे फ्रेंड कॉल पे जब क्लिक करोगे कॉल फिल्ड का मेसेज आएगा उसको ओके कर दीजेगा ये होगी ये वन टाइम ठीक इसी प्रकार 5 टाइम कॉल करना है आपको तो ये होगी है 2, 3, 4, and then 5 फाइब टाइम जब आप कॉल कर लोगे इस Code को तो इस Code को आपको एके करके हटाना है एक वात हमेशा याद रखेगा एके करके हटाना है जो प्रोसेस के अनुसार है वही प्रोसेस के अनुसार आपको चलना है तो इसको आप एके करके ऐसे हटा सकते हो जब इस code को आप हटा लोगे friend तो आप इतना जरूर समझाना कि आपका data safe हो चुका है जो मैं आपको वीडियो के end में आपको जरूर दिखाऊंगा तो अब आपको वो second code मैं provide कर रहा हूँ जिस code का नाम होता है master unlocking code जिस code के मदद से आपका password lock हो या pattern lock हो या pin lock हो या fingerprint lock हो किसी भी तरह का lock हो आप उसको घर बैठे तोर सकते हो बिलकुल आसानी से सिर्फ इस code से और ये जो जो मैं code आपको दे रहा हूँ friend वो सिप्तेमबर मंत का latest code है आप हमेशा याद रखना इस code को सबसे पहले note कर लेना इस code को friend आपको 9 time call करना है बोले तो 9 बार ठीक उसी परकर जैसे पिछले time किये थे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and then 9 9 time जब call कर लिए friend तो इस code को इस वार एक एक करके नहीं हटाना है इस code को इस वार direct हटाना है तो direct आप कैसे हटा होगे यहाँ पे किलिक करी होगे तो यह code हट जाएगा यहाँ पे ऐसे क्लिक किजिएगा छुए रहिएगा टच किए रहिएगा यह code हट जाएगा जब यह code हट जाएगा friend तो आपको home button दिख रहा है home button पे क्लिक किजिएगा यह दि आपके वीबो और राइट स्मार्टफोन में sweep up का option है तो sweep up से किजिएगा लेकिन यहाँ पे मेरा phone में जो मेरे हाथ में phone है वहाँ पे home button का option दिया हुआ तो मैं home button पे क्लिक कर रहा हूँ और चेक करूँगा कि इसका lock टूटा है या नहीं टूटा है जी हाँ फ्रेंड आप देख सकते हैं सच में इस phone का lock टूट चुका है और इस phone का data भी आप देख लिजे फ्रेंड इस phone का यह वी data डिलेट नहीं हुआ है जो data पहले से मौझूद था वो data अभी दिये अगर आप सर्वी सेंटर गय होते तो आपका पैसा लगता समय लगता और यह data भी लग जाता लेकिन मैंने आपका पैसा ही बचाया समय बचाया और data भी बचाया तो अगर यह मेरा वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा फ्रेंड तो मेरे यूटूब चैनल को सब्स्राइब करके black and paste कर लीजेगा और आपके पास किसी भी company का handset है लोक हो चुका है लोक नहीं और आप मुझे comment box में comment करके बता सकते हो मैं आपका पूरा मदद करूँगा तब तक के लिए बैबाई thanks for watching